दोस्तों, जानवर तो सभी बेहद खतरनाक होते हैं, मगर रेंगने वाले जानवरों की बात ही अलग है। पता नहीं क्यों, मगर हम इंसानों को रेंगने वाले जानवरों से काफी डर लगता है, फिर चाहे बात सांप की हो या फिर centipede यानी कानखजूरे की। दोस्तों, शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जिसने कानखजूरे को ना देखा हो या इसके बारे में ना सुना हो। दोस्तों, आपने कई बार तो इसको अपने घर पर भी देखा होगा। दोस्तों, जो कानखजूरे आपके घर में निकलते हैं वो आकार में भी बेहद छोटे व खतरनाक भी कम होते हैं, मगर जिन कान खजूरों की आज हम बात करने वाले हैं वो अलग ही लेवल के खतरनाक हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पांच सबसे डेडलीस्ट कान खजूरों की। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो बिना किसी देरी के। स्कोलोपेंद्रा कोतरेक्टा। दोस्तों, ये एक बेहद खतरनाक कान खजूरा है जो पानी में भी तैर सकता है। इसका आकार 20 सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है। दोस्तों, इसके अंदर एक बेहद खतरनाक जहर पाया जाता है और ये मांसाहारी होता है। इसका बड़ा आकार व लंबे पैर देखने में इसे और ज्यादा खतरनाक बना देते हैं। दोस्तों, आमतौर पर ये दक्षिणी पूर्व एशिया और थाईलैंड में पाए जाते हैं। और दोस्तों, आप तो इनसे दूर ही रहिएगा क्योंकि ये आपको भारी नुकसान पहुंचा सकते हैं। स्कोलोपेंद्रा गैलोपोगेंसिस। दोस्तों, ये कान खजूरे दुनिया में मौजूद सबसे बड़े एवं खतरनाक कान खजूरों में से एक है। दोस्तों, इनके पास बेहद खतरनाक मेडिबल्स होते हैं जो शिकार को पकड़ने में इनकी मदद करते हैं। दोस्तों, इस कान खजूरे के अंदर भी बेहद खतरनाक जहर पाया जाता है जो आपको काफी ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। इसका आकार 30 सेंटीमीटर तक लंबा होता है जो इसे और ज्यादा खतरनाक बना देता है। Giant desert centipede. दोस्तों, ये कान खजूरा भी बेहद खतरनाक है जो आमतौर पर दक्षिणी और पश्चिमी अमेरिका और उत्तरी मैक्सिको में पाया जाता है। दोस्तों, ये रात में अपने शिकार की तलाश में निकलता है और छोटे बड़े दोनों प्रकार के जानवरों का शिकार करता है। दोस्तों, ये कान खजूरा इतना खतरनाक होता है कि जमीन के साथ साथ हवा में उड़ने वाले कीड़े मकोड़ों को भी ये अपना शिकार बनाता है। इसके अंदर जो जहर पाया जाता है उसका इस्तेमाल ये अपने शिकार को वश में करने के लिए करता है। दोस्तों, अगर ये कान खजूरा एक बार आपको काटता है तो तेज दर्द, बेचैनी और सूजन होने लगती है। हालांकि दोस्तों, राहत की बात यह है कि इसके काटने पर किसी भी व्यक्ति की मौत नहीं हुई है। स्कोलोपेंद्रा मॉर्सिटेंस। दोस्तों, इसकी विशेषता यह है कि ये हद से ज्यादा खतरनाक है। दोस्तों, इनके अंदर बेहद खतरनाक जहर पाया जाता है और दोस्तों ये अलग-अलग आकार और रंगों में पाए जाते हैं। दोस्तों, ये कान खजूरा जितना बड़ा होता है इसका शिकार भी उतना ही बड़ा होता है। दोस्तों, ये बेहद खतरनाक कान खजूरा है, इसलिए आप इनसे जितनी दूरी बनाकर रखोगे उतना ही आपके लिए फायदा है। स्कोलोपेंद्रा सबस्पिनाइप्स। दोस्तों, ये पूरे पूर्वी एशिया में पाए जाने वाले विशाल centipede की एक प्रजाति है। दोस्तों, ये जीनस स्कोलोपेंद्रा में सबसे प्रचलित और विशिष्ट प्रजाति में से एक है। दोस्तों, ये कान खजूरा मकड़ी, बिच्छू और भी कई प्रकार के जानवरों का शिकार करता है। दोस्तों, इसे इंसानों के लिए बेहद खतरनाक बताया गया है क्योंकि ये आपकी मृत्यु का कारण भी बन सकता है। दोस्तों, फिलीपींस के अंदर इस कान खजूरे ने एक सात साल की लड़की के सिर पर काटा था और दोस्तों इसका जहर इतना खतरनाक होता है कि काटने के उनतीस घंटे बाद ही उस लड़की की मौत हो गई। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope video आपको अच्छी लगी होगी और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज आज चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं भाई लोग अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।